Hello friends, study with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है। और आज की इस क्लास का हमारा टॉपिक है ऋग्वेद। जब हम प्राचीन इतिहास के साहित्य पर बात कर रहे हैं तो उसमें हम वैदिक साहित्य को एक बहुत ही महत्वपूर्ण कड़ी मानते हैं, क्योंकि जो वैदिक कालीन सभ्यता का अध्ययन है वो पूरी तरीके से वैदिक कालीन साहित्य पर ही डिपेंड है। उसमें हमको पुरातात्विक साक्ष्य बहुत कम प्राप्त होते हैं। जैसे कि जब हम सिंधु घाटी की सभ्यता की बात करते हैं या मौर्य काल या गुप्त काल इत्यादि के समय का इतिहास जब हम जानने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर हमें साहित्य और पुरातात्विक साक्ष्य दोनों प्राप्त हो जाते हैं। तो उससे हम आसानी से ज़्यादा बेहतर तरीके से उस समय काल का इतिहास जान सकते हैं। जब हम वैदिक काल की बात करते हैं, वैदिक काल की अगर हम बात करें तो हम बात कर रहे हैं, देखिए वैदिक पीरियड जब हम इतिहास की क्रोनोलॉजी को समझते हैं तो हम सबसे पहले जानते हैं कि हम पाषाण काल को पढ़ेंगे। अभी हम साहित्य पे बात कर रहे हैं, जब हम अभी इतिहास आगे डिस्कस करेंगे तो पाषाण काल पढ़ते हैं। पाषाण काल के बाद में हम सिंधु घाटी की सभ्यता का अध्ययन करेंगे, सिंधु घाटी की सभ्यता। और इसके बाद जब हम वैदिक सभ्यता की बात करेंगे, वैदिक सभ्यता, और फिर हम मौर्य काल की बात करेंगे, मौर्य काल, और उसके बाद हम गुप्त काल की बात करेंगे। इस प्रकार से हम क्रम से पढ़ेंगे। तो अगर यहाँ पर आप एक इतिहास, इतिहास पढ़ने वाले विद्यार्थी की तरह जब देखते हैं तो आप देखेंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता में हमें पुरातात्विक साक्ष्य और जो है साहित्य जो है साक्ष्य मिलते हैं। हालांकि लिपि वगैरह हम नहीं पढ़ पाते हैं, लेकिन पुरातात्विक साक्ष्य हमें वहाँ पर मिलते हैं। लिपि भी मिलती है, लिखा हुआ मिलता है, लेकिन पढ़ नहीं पाते। लेकिन जब हम वैदिक सभ्यता की बात करेंगे तो वैदिक सभ्यता पूरी तरीके से साक्ष्य पर निर्भर है, साहित्यिक साक्ष्य पर। साहित्यिक साक्ष्य यानी कि इस समय के हमें कोई खंडहर या कोई पुरातात्विक साक्ष्य नहीं मिलते हैं जिनको हम कह सकें कि हम वैदिक कालीन सभ्यता के विषय में यहाँ से कोई बहुत महत्वपूर्ण जानकारी जुटा पा रहे हैं। हालांकि इस समय के कुछ हमें बर्तन वगैरह मिलेंगे, जब हम आगे वैदिक सभ्यता को डिटेल में आगे क्लासेस में पढ़ेंगे तब हम देखेंगे, तो उन पे भी थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे, लेकिन वो नगण्य मानेंगे हम। वैदिक सभ्यता पूरी तरीके से वैदिक कालीन साहित्यिक साक्ष्य पर निर्भर करती है। तो वैदिक साहित्य इम्पॉर्टेंट हो जाता है। पिछली क्लास में हमने आपको वेदों के विषय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दी थी, आशा है आपने वो पढ़ी होंगी। जब हम बात कर रहे हैं वैदिक साहित्य की, वैदिक साहित्य, वैदिक साहित्य क्या है? वैदिक साहित्य जो वैदिक काल से रिलेटेड है, इसमें किन चीज़ों को रखा जाता है? देखिए, इसमें हमें वेद मिलते हैं। वेद आपको पता है कि वेद जो है वो संख्या में चार हैं। एक है ऋग्वेद, जिसके विषय में आज की क्लास होगी हमारी। फिर है यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद।
ये चार वेद हमें पढ़ने हैं। इसके बाद देखिए ब्राह्मण ग्रंथ हमें पढ़ने होते हैं। ब्राह्मण ग्रंथ के विषय में हम जानेंगे, अरण्यक के विषय में जानेंगे और उपनिषद। उपनिषद को जो है वेदांत कहा जाता है, वेदांत। तो ये जो वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, अरण्यक और उपनिषद हैं, इनको ही वैदिक साहित्य में गिना जाता है। यानी कि जब कभी भी वैदिक साहित्य पे आपको क्वेश्चन लिखने को आएगा तो आपको इतने ही साक्ष्यों का वर्णन देना है। अब वैदिक काल जो है, जो पीरियड है, वैदिक सभ्यता का जो काल है, इसको विद्वानों ने दो भागों में डिवाइड किया है। वो दो भाग क्या है? देखिए, वैदिक काल जो है, जब हम समय की बात करेंगे, वैदिक काल, आप इसमें ज़रा सा भी, भी परेशान न होइएगा। हम वैदिक सभ्यता को बहुत डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आते हैं। लेकिन आज की क्लास में हम सिर्फ ऋग्वेद पे बात करेंगे। ऋग्वेद में जो जानकारियाँ दी गई हैं वो वैदिक सभ्यता से रिलेटेड ही हैं, लेकिन वैदिक सभ्यता के विषय में हम एक अलग से क्लास करेंगे जहाँ पर हम जानेंगे कि आर्य कौन थे। अब आर्य कौन है? जो वैदिक काल है वो आर्यों से रिलेटेड है। इसमें आर्यों की संस्कृति के विषय में जानकारी आपको मिलेगी, यानी वेद जो हैं वो हमें आर्यों के विषय में बताएंगे। तो हम आर्य कहाँ से आए, आर्य यहाँ इनका सामाजिक जीवन क्या था, राजनीतिक प्रकार किस प्रकार रहते थे, जो भी है वैदिक पीरियड के विषय में वो हम सब बाद में डिस्कस करेंगे। अभी हम केवल इस साहित्य पर बात करेंगे। तो वैदिक काल को दो भागों में बांट लिया गया है। देखिए, जब हम सिंधु घाटी सभ्यता की बात कर रहे थे तो ये सिंधु घाटी की सभ्यता की एग्जैक्ट डेट हम पढ़ेंगे, इस पर भी पूरी क्लास, लेकिन ये लगभग मान के चलिए कि आपका तीन हज़ार ईस्वी पूर्व से लेकर के और सत्रह सौ अट्ठारह सौ ईस्वी पूर्व के बीच का एक पीरियड है जिसमें सिंधु घाटी सभ्यता एग्जिस्ट करती थी। हालांकि विद्वान इसको अलग-अलग टाइम फ्रेम में बांटते हैं, तो हम उसको अलग उसी क्लास में डिस्कस करेंगे, यहाँ पर अभी ज़्यादा भ्रम की स्थिति हो जाएगी। लेकिन आप ये मान के चलिए कि जो सिंधु घाटी सभ्यता का समय काल है वो जब पतन हो गया उसका, यानी जब वो समाप्त हो गया, सिंधु घाटी की सभ्यता पतन की तरफ चली गई, ख़त्म हो गई, और उसके ख़त्म होने में कई कारण बताए जाते हैं। कुछ विद्वान मानते हैं कि बाढ़ हुई, कुछ विद्वान मानते हैं कि जलवायु परिवर्तन हो गया, और कुछ मानते हैं अकाल पड़ गया, कुछ लोग कहते हैं कि वहाँ पर हमला हो गया, बाहरी लोग आए और इनको मार डाला, कब्जा कर लिया इनके ऊपर। तो वो बाहरी लोग जो आए उनको ही आर्य कहा गया है। हालांकि इस मत को बहुत ज़्यादा विश्वास मिला नहीं है कि आर्यों ने आकर के सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों पर कब्जा कर लिया, लेकिन एक विचार तो है ही, आर्य बाहर से आए, ये तथ्य बिल्कुल विश्वसनीय है कि आर्य बाहर से आए। बाहर से कहाँ से आए? बाहर से कुछ विद्वान मानते हैं कि आर्कटिक के पास से आए, जैसे बाल गंगाधर तिलक मानते हैं। उन्होंने एक पुस्तक लिखी आर्कटिक होम ऑफ द आर्यंस, यानी कि आर्कटिक जो है वो आर्यों का घर था, वहीं से आर्य आए। कुछ विद्वान मानते हैं कि यूरोपीय क्षेत्र से आए, कुछ मानते हैं सेंट्रल एशिया से आए। और जो सेंट्रल एशिया वाला विचार है वो मैक्स मूलर का है और वो सर्वमान्य है अभी तक कि सेंट्रल एशिया की तरफ से आर्य आए थे। तो ये तो स्पष्ट है आर्य बाहर से आए इंडिया में। कुछ इस प्रकार से आप अगर हम पुराना भारत देखें जो पाकिस्तान अफगानिस्तान तक सीमा लगा हुआ, तो ये जो क्षेत्र है सप्त सिंधवा क्षेत्र जिसको कहा जाता है, सिंधु नदी के आसपास का क्षेत्र जहाँ पर सात नदियों का एक समूह है, वहीं पर जो है ये आर्यों का पहला निवास स्थान शुरुआत में यहीं पर डेवलप हुआ। ये इधर गंगा और यमुना इनकी सीमा है और इधर हिमालय, तो यही एक क्षेत्र जो बनता है इसी में आर्य आए थे और ये निश्चित तौर से बाहर से आए। अब बाहर से कहाँ से आए वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो आर्य इस क्षेत्र में आकर के निवास किए और यहीं पर आकर के इन्होंने वेदों को संकलित किया, वेदों को लिखा। तो वेदों को लिखे जाने का जब समय की हम बात करते हैं तो हमको पता होना चाहिए कि आर्य यहाँ पर कब थे। तो सिंधु घाटी सभ्यता के बाद सिंधु घाटी की सभ्यता का पतन हुआ, उसमें एक रीज़न हमने बताया कि आर्यों का आगमन भी जोड़ा जाता है। तो इसका मतलब है कि सिंधु घाटी सभ्यता जब पतन की तरफ थी उसी के समय लगभग आर्य आए और फिर आर्य यहाँ पर आकर के बस गए। अब जो ये वैदिक पीरियड है इसको माना जाता है कि ये 1500 बीसी, 1500 बीसी से लेकर के 1500 बीसी से लेकर के 600 बीसी तक है। इस पीरियड में वैदिक सभ्यता डेवलप हुई। अब इसको दो भागों में बांट देते हैं, एक 1500 बीसी से लेकर के 1000 बीसी तक और फिर 1000 बीसी से लेकर के 600 बीसी तक, यानी ईस्वी पूर्व तक। तो ये दो भागों में बांटा गया है। इसमें माना जाता है कि 1000 बीसी के बाद जो है वो लोहे का ज्ञान हो गया था, आयरन, तो उसके बाद हम उसे लौह युग मानते हैं। और अभी तक साक्ष्य नहीं मिले हैं कि 1000 बीसी से पहले लोहे का ज्ञान जो है यहाँ पर रहा होगा। तो वो उस आधार पे वैदिक पीरियड को दो भागों में बांटा गया है। तो ये जो पहला भाग है जो लगभग 500 वर्षों का एक पीरियड है, 1500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व को, इसको कहा गया पूर्व वैदिक काल, पूर्व वैदिक काल। और इसको ऋग्वैदिक काल भी कहा जाता है, ऋग्वैदिक काल। देखो ऋग्वैदिक काल इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इसी समय में ऋग्वेद की रचना हुई थी। केवल ऋग्वेद की मैं बात कर रहा हूँ, सभी वेद की नहीं। यानी कि ऋग्वेद जो है वो सबसे पहले लिखा गया था, सबसे पहले ऋग्वेद लिखा गया था। तो ये जो हमने ऋग्वेद बताया ये पूर्व वैदिक काल का है, पूर्व वैदिक काल, पूर्व वैदिक काल यानी 1500 बीसी से 1000 बीसी के बीच का समय है।
और इसके बाद के जो सभी वेद हैं, यानी तीनों वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, अरण्यक और उपनिषद, ये सभी 1000 बीसी से 600 बीसी के बीच में लिखे गए, यानी इसको कहते हैं उत्तर वैदिक काल। उत्तर वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल। अब यहीं पर बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाएंगे। आपसे एक प्रश्न पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा वैदिक साहित्य है अथवा नहीं है। तो आप इतनी चीज़ें याद रखिए, जब वैदिक साहित्य की बात करेगा तो ये सब कुछ वैदिक साहित्य में आता है। इसके अतिरिक्त अगर कोई भी ऑप्शन में है, जैसे रामायण है, महाभारत है, रामचरितमानस है, या कोई भी पुस्तक, कोई पुराण है, ये बहुत सारी चीज़ें हैं, वेदांग हैं। देखिए ये वेदांत है, एक वेदांग भी है, या सूत्र है या शास्त्र है, वो सब कुछ वैदिक साहित्य में नहीं आता है। तो इसके अलावा जो भी विकल्प में होगा वो वैदिक साहित्य नहीं है। और अब इसमें भी दूसरा प्रश्न बनेगा कि इसमें ऋग्वैदिक काल या उत्तर वैदिक काल अलग अलग बांट के, तो सिर्फ ऋग्वेद एकमात्र पुस्तक है, एकमात्र वेद है जो पूर्व वैदिक काल का है। यानी कि अब जब हम वैदिक सभ्यता को पढ़ रहे हैं तो उसके शुरुआती 500 सालों का इतिहास सिर्फ एक पुस्तक पर हम डिपेंड हैं और वो है ऋग्वेद। इसके अलावा कोई साक्ष्य उपलब्ध नहीं है। यानी कि अगर प्रश्न आता है कि ऋग्वेद हमें किस चीज़ की जानकारी देता है, यानी किस समय के इतिहास के विषय में जानकारी मिलती है, तो आपका उत्तर होगा कि ऋग्वेद जो है वो पूर्व वैदिक काल के समय की जानकारी हमको देता है या आर्यों के प्रारंभिक इतिहास की जानकारी हमें देता है। आर्यों की संस्कृति या आर्यों की सभ्यता जब शुरू हुई तो ये शुरुआत के जो 500 वर्ष थे वो ऋग्वेद में आपको वहाँ से घटनाएं मिलेंगी। और उसके बाद जो है यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद और ब्राह्मण ग्रंथ, अरण्यक और उपनिषद सब लिखे गए। हालांकि ऋग्वेद में भी कुछ चीज़ें बाद में ऐड की गई हैं जो यजुर अथर्ववेद के बाद की भी हैं, तो वो हम सब पढ़ेंगे भी डिटेल में। तो ये आपने समझ लिया। अब इसके बाद आपसे क्या प्रश्न बनेंगे, देखिए जो कालक्रम है वो आपने जान लिया कि वैदिक पीरियड क्या है, वैदिक पीरियड हमें इतिहास कालक्रम में कहाँ पर पढ़ना है। वैदिक सभ्यता को दो भागों में बांट लिया, दोनों भागों का अलग अलग साहित्य है। पहला जो पोर्शन है पूर्व वैदिक काल, उसमें सिर्फ ऋग्वेद होता है, और जो बाद का है उत्तर वैदिक काल, उसमें यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ब्राह्मण ग्रंथ, अरण्यक और उपनिषद आपको पढ़ने होते हैं। तो आइए आज की क्लास में हम ऋग्वेद पर चर्चा करेंगे। देखिए जब हम ऋग्वेद की बात कर रहे हैं जब वेदों की बात हम पिछली क्लास में कर रहे थे तो हमने आपको बताया था कि वेदों को श्रुति कहा जाता है। श्रुति क्यों कहा जाता है? क्योंकि वेद अपौरुषेय हैं, उनको किसी पुरुष ने नहीं लिखा, रचना नहीं की उसकी, वो सुन करके आगे बढ़ाए जाते थे। यानी कि एक चीज़ आप मान लीजिए, जो वैदिक पीरियड हमने आपको बताया है वो भारत में आर्यों के आने और उनके बसने, उनके इतिहास का समय है। लेकिन जो वेदों का ज्ञान है, यानी वेदों में जो मंत्र हैं, जो मंत्र हैं, श्लोक हैं या ऋचाएँ हैं, वो ज्ञान पहले से था। यानी वो ज्ञान उस समय का नहीं है, वह ज्ञान पहले से था और पीढ़ी दर पीढ़ी श्रुति के आधार पर चलता हुआ आ रहा था। माना जाता है कि ईश्वर ने उन मंत्रों को सुना करके दिया था मनुष्य को, ऋषियों को। उन ऋषियों ने उन मंत्रों को याद कर लिया और फिर गुरु शिष्य परंपरा के तहत, यानी उन अपने शिष्यों को उन्होंने सिखाया, रटाया, याद कराया। क्यों याद कराया? क्योंकि लिपियों का ज्ञान नहीं रहा होगा, लिखने का ज्ञान नहीं रहा होगा, तो सिर्फ सारी जानकारी, सारा ज्ञान बोल करके, रट करके आगे बढ़ाया जाता था। और यही संभव कारण है कि इसको पद्य में बनाया गया, गा करके इस श्लोक के रूप में गाया गया ताकि वो कंठस्थ रहे, याद रहे। तो ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि जो मंत्र होते हैं, जो श्लोक मंत्र होते हैं, मंत्र का सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है उसका उच्चारण। यानी मंत्र को सही तरीके से अगर उच्चारित नहीं करते हैं, पढ़ते नहीं हैं, तो उसका फल नहीं प्राप्त होता है, ऐसा माना जाता है। अगर कोई भी मंत्र का उच्चारण आप शुद्धता से नहीं करेंगे तो उस मंत्र का फल आपको नहीं मिलेगा। इसीलिए उन मंत्रों को बहुत ही स्पष्ट तरीके से याद कराया गया। वो चलती रही परंपरा। जब आर्यों का अनार्यों के साथ मिलन हुआ, यानी जब आर्य यहाँ आए और अनार्य भी उसमें हुए, तो आर्यों को लगा कि बहुत से लोगों को उतनी अच्छी तरीके से मंत्रों को कंठस्थ नहीं कराया जा सकता, या बहुत सारी समस्याएं आई होंगी उनके सामने कि मंत्रों की शुद्धता या संस्कृति सभ्यता या जो उनके रीति रिवाज थे, जो तरीके थे, उनकी शुद्धता बिगड़ रही है, अच्छी तरीके से फॉलो अप नहीं हो रहा है, इसीलिए उसको लिखने की ज़रूरत महसूस हुई होगी। और जाहिर सी बात है, लिपि का ज्ञान हो चुका था, क्योंकि सिंधु घाटी की सभ्यता के समय से लोग लिख रहे हैं। हालांकि सिंधु घाटी सभ्यता के समय की जो लिपि है, जो लेखन है, उसको हम पढ़ नहीं पा रहे हैं, लेकिन वैदिक पीरियड के समय लिपि तो है, आ गई है, तो उसको लिखा गया और ऐसा किया गया कृष्ण द्वैपायन के द्वारा, जिनको वेदपास कहा जाता है, वेद व्यास, उनके द्वारा इन मंत्रों को संकलित कर दिया गया, लिख दिया गया। ऐसा किस लिए किया गया? ताकि मंत्रों की शुद्धता सुनिश्चित की जा सके, आगे चल के उच्चारण सही बने रहे, यानी उनको लिख लिपिबद्ध कर दिया गया। इसीलिए कहा जाता है कि जो वेदों की जानकारी है वह श्रुति के आधारित, यानी सुन करके प्राप्त हुई थी, इसीलिए उनको श्रुति कहा जाता है। और इसको सिर्फ संकलित किया गया है, रचनाकार मनुष्य नहीं है, रचनाकार देवता है, मनुष्य ने सिर्फ उसको संकलित किया है, इसीलिए इनको अपौरुषेय कहा जाता है, यानी पुरुष द्वारा रचित नहीं है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछे जाएंगे। तो संकलनकर्ता का नाम भी हम पिछले क्लास में देख चुके हैं। संकलित क्यों किया गया ये आप अंडरस्टूड रखिएगा, लिखने की जरूरत नहीं है। संकलित इसलिए किया गया ताकि इन मंत्रों की शुद्धता को बरकरार रखा जा सके, और जाहिर सी बात है लिपि का ज्ञान हो गया था। अब एक प्रश्न यहाँ पर आता है, जब हम बात करते हैं कि कब लिखा गया ऋग्वेद, कब लिखा गया, तो समय, संकलन कब किया गया इनका। देखिए रचना का समय हम नहीं बता सकते, कोई नहीं बता सकता, क्योंकि ये श्रुति पर आ रहा था तो कब से चला आ रहा था ये हम नहीं कह सकते हैं। संकलन का समय आप कह सकते हो कि यह 1500 बीसी से 1000 बीसी के मध्य हुआ इसका संकलन। अब ऐसा इसलिए कहा जाता है, क्या इसके पहले नहीं? अगर हम आपसे बात कर रहे हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के समय भी लेखन शैली थी, तो क्या उस समय वेद लिखे गए होंगे या उस लिपि में वेद का लेखन किया गया होगा? मे भी हो सकता है, क्योंकि उस लिपि को हम नहीं पढ़ पा रहे हैं, तो हो सकता है कि जब आर्य आए या आर्य पहले से यहाँ पर आते रहे हों या सिंधु घाटी की सभ्यता के समय भी यह ज्ञान इस क्षेत्र में आया हो, तो लोगों ने इसको लिखा हो, कहीं पे अंकित किया हो। हालांकि इसकी संभावना ज़्यादा नहीं है, लेकिन वो लिपि चूँकि हम पढ़ नहीं सकते तो हम नहीं कह सकते हैं कि जो वेदों में जानकारी है वह जानकारी अथवा अथवा उससे मिलती जुलती कोई जानकारी सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि में होगी या नहीं होगी, उस पर प्रश्न चिन्ह है, क्योंकि हम वो पढ़ ही नहीं सकते। लेकिन जब हम वैदिक पीरियड की बात कर रहे हैं तो इसमें जो संकलन किया गया वह स्पष्ट होता है कि इसी समय ऋग्वेद की रचना, रचना नहीं संकलन किया गया, इसे लिखा गया। और संकलन किसने किया यह आप कमेंट करके हमें बताएं। अब देखिए इसका संकलन किया गया सप्त सिंधवा प्रदेश में, सप्त सिंधवा प्रदेश। ये वेद में ही, ऋग्वेद में ये जिक्र मिलता है कि आर्य सप्त सिंधुआ प्रदेश में रहते थे। तो अब देखिए, यहाँ भी एक क्वेश्चन बनता है कि कैसे हम ये साबित कर रहे हैं कि सप्त सिंधुआ प्रदेश जो है वो वही सिंधु नदी के आसपास का क्षेत्र है। देखिए, सात नदियाँ यहाँ पर जो इसमें मिलती हैं, वैसे तो आपको बहुत सी नदियाँ ऋग्वेद में मिलेंगी, हम आगे पढ़ेंगे कौन-कौन सी नदियाँ जो हैं किनका जिक्र है इसमें। तो यहाँ पर जो प्रमुख नदियाँ हैं उसमें सिंधु नदी और सिंधु की सहायक नदियाँ झेलम है, चिनाब है, रावी है, व्यास है, ये सभी नदियों का जिक्र मिलता है ऋग्वेद में। तो जब यहाँ की नदियों का जिक्र ऋग्वेद में है और बहुत ही कम आपको गंगा और यमुना का जिक्र मिलता है, हिमालय का जिक्र मिलता है और अफगानिस्तान की कुछ नदियों का जिक्र मिलता है। इसका मतलब यह है कि जो भी संकलन करता है या जो सभ्यता इस वेद की रचना कर रही थी वो इस भौगोलिक क्षेत्र से परिचित थी। इस भौगोलिक क्षेत्र यानी हिमालय, गंगा, यमुना, ये नदियाँ और अफगानिस्तान की कुछ नदियाँ, इसका मतलब है कि आर्य इसी क्षेत्र में रह रहे थे। तो सप्त सिंधवा जो उन्होंने अपने निवास को कहा है वो निश्चित तौर से यही क्षेत्र है, सिंधु नदी के आसपास का क्षेत्र सप्त सिंधवा क्षेत्र है। और ये बाहर से आए तो ये अफगानिस्तान की तरफ से आए थे, क्योंकि हिमालय की तरफ से बहुत मुश्किल है पार करना। तो ये आर्कटिक क्षेत्र से आए यानी उत्तरी ध्रुव के क्षेत्र से आए या सेंट्रल एशिया की तरफ से आए, ईरान की तरफ से आए, ये तो हम बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन निश्चित तौर से ये जब भी आए हैं तो ये इसी रास्ते से आए हैं, क्योंकि इसी रास्ते की नदियाँ, पर्वत इत्यादि का वर्णन उसमें मिलता है। इधर क्षेत्र और गंगा यमुना के बाद का यानी जो विंध्यन है उसके बाद के क्षेत्र का वर्णन नहीं है। इसका मतलब यहाँ तक वो ऋग्वैदिक पीरियड में, ऋग्वेद में जिक्र नहीं है। तो इधर जो है वो द्रविड़ है, यहाँ पे आर्य हैं। आर्य का मतलब होता है उत्तम, श्रेष्ठ। तो आर्यों ने स्वयं को आर्य कहा, यानी अपने आप को उन्होंने श्रेष्ठ माना। और यहाँ के जो मूल निवासी रहे होंगे उनको कहा दास्यु या दास, उनको जो है अपने से निम्न माना, अनार्य। तो आर्य और अनार्य, ऐसा नहीं है कि अनार्य यानी जो यहाँ के मूल निवासी थे उनको ख़त्म कर दिया या वो ख़त्म हो गए, उनका जो है वर्चस्व यहाँ पर हो गया, लेकिन यहाँ पर अनार्य भी रहे। आर्य और अनार्यों के बीच में द्वंद्व का जिक्र मिलता है। हम दसराग युद्ध जब देखते हैं तो उसमें आर्यों और अनार्यों, कुछ अनार्य और कुछ आर्य, और कुछ आर्य आर्य भी आपस में भिड़े तो वो झगड़े भी आपको देखने को मिलेंगे। तो सप्त सिंधवा प्रदेश निश्चित तौर से यही क्षेत्र है जो सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियों के आसपास का क्षेत्र है और अफगानिस्तान का क्षेत्र है। और इसका टाइम पीरियड क्या है, वो है 1500 बीसी से 1000 बीसी। इतना चीज़ स्पष्ट आप जान गए। तो पहला पॉइंट आप नोट करेंगे समय के विषय में। संकलनकर्ता का नाम आप लिख लीजिए, संकलन का कारण भी हमने आपको बताया, वो भी आप नोट कर लीजिए। अब देखिए, ऋग्वेद जब हम बात करते हैं तो इसमें ऋक धातु है। ऋक, ऋक का मतलब होता है ऋचा, इसी से बना है ऋचा या सूक्त। ऋचा या इसको कहते हैं मंत्र, मंत्र या आप इसे कह सकते हैं श्लोक। वर्तमान में श्लोक, मंत्र, ऋचा इसी को कहते हैं। और कई ऋचाएं मिलकर के बनता है सूक्त। सूक्त यानी सूक्त जो होता है एक प्रकार से भजन होता है और इसमें कई ऋचाएं होती हैं। जैसे एक भजन होता है तो उसमें बहुत से लाइनें होती हैं, तो कई मंत्रों को मिला करके यानी कई ऋचाओं को मिला करके सूक्त का निर्माण होता है, यानी सूक्त के अंदर मंत्र होते हैं। ऋक से ही बना है ऋग्वेद। ऋग्वेद का मतलब है कि यह एक मंत्रों का संकलन है, इसी से बना है ऋग्वेद। ऋग्वेद का मतलब है कि ऋचाओं या मंत्रों का संकलन है, ये ऋचाओं या मंत्रों का संकलन है। तो ये गेय पद्य हैं, यानी कि ये गाए जा सकने वाले यानी पद्य के रूप में हैं मंत्र। पद्य के रूप में क्यों है, इसका भी लॉजिकल कारण हमने बताया कि गद्य की तुलना में पद्य जो होता है वो आप याद कर सकते हैं, ज़्यादा समय तक वो याद रहता है और वो गायन शैली की वजह से उसका जो शुद्धता है उसकी बरकरार रहती है। जैसे कि अगर आप किसी नेता या मंत्री का भाषण जो है वो याद कर लें तो कुछ समय बाद आप उसको बिल्कुल उन्हीं शब्दों में नहीं बता पाएंगे। लेकिन अगर आप किसी फिल्म का गाना याद कर लें या भजन याद कर लें तो काफ़ी समय हो जाने के बाद में भी उसमें चूँकि तुकबंदी लय होता है तो अगर आप उसको गलत गाएंगे तो आपको खुद पता हो जाएगा कि मैं गलत गा रहा हूँ। आप इसको प्रैक्टिकल करके देखिएगा, एक कोई पुरानी फिल्म का गाना आप गुनगुना करके देखिएगा और यदि उसकी लाइनों को आपने ज़रा सा इधर से उधर किया, गलत किया, तो आपको स्वयं पता हो जाएगा कि कुछ मिसिंग है, कुछ मैं गलत कर रहा हूँ, ये चूँकि लय और तुकबंदी बनेगी नहीं। लेकिन अगर वही टेक्स्ट कोई पैराग्राफ है वो आप पढ़ लीजिए और बहुत दिन बाद आप उसको बताएंगे तो आप बता तो ले जाएंगे, लेकिन वो शब्दशः बिल्कुल वैसा नहीं बता पाएंगे, क्योंकि आप खुद भी नहीं जान पाएंगे कि ऐसा था या नहीं था, गलती आप पकड़ नहीं पाएंगे। तो इसीलिए जो है आर्यों ने मंत्रों की, ऋचाओं की शुद्धता को सुनिश्चित करने के लिए इसको पद्य के रूप में संकलित किया। तो ऋग्वेद क्या है? ऋचाओं मंत्रों का एक संकलन है। इससे हमें क्या जानकारी मिलती है? इससे हमें आर्यों आर्यों की संस्कृति की प्रारंभिक जानकारी मिलती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि आर्यों की संस्कृति के विषय में जानकारी हमें किस वेद से मिलती है? प्रारंभिक जानकारी हमें ऋग्वेद से मिलती है। तो ये हो गया ऋग्वेद। अब प्रश्न इसमें एक बनेगा, चूंकि हमने बताया कि ये ऋचाओं का और मंत्रों का एक संकलन है, तो निश्चित तौर से आपसे इसमें एक फैक्ट क्वेश्चन बनता है कि कितने मंत्र हैं, कितने सूक्त हैं। यहाँ पे सूक्त हमने समझा दिया, सूक्त क्या है? मंत्रों का एक समूह है। तो ऋग्वेद में कितने सूक्त हैं और कितने मंत्र हैं, इस पे कुछ फैक्चुअल क्वेश्चन बनते हैं, तो उनको ज़रा आप नोट कर लीजिए। देखिए क्या प्रश्न बनेंगे ऋग्वेद के संबंध में। देखिए ऋग्वेद में दस मंडल हैं, पहले आप लिखें दस मंडल हैं। मंडल क्या है? देखिए दस पुस्तकों को मिला करके एक वेद बनता है, या एक कह लीजिए एक बड़ा खंड है जिसको एक मंडल कहा जाता है। तो दस मंडल हैं ऋग्वेद में। अब मंडल हैं तो इनका क्रम भी होगा कोई, तो देखिए एक से लेकर दस तक मंडल हैं, लेकिन अगर हम कह रहे हैं ऋग्वेद सबसे पुराना है, ऋग्वेद क्या है? सर्वाधिक प्राचीन है, ये सर्वाधिक प्राचीन वेद है, ये प्राचीन वेद। तो इसमें दस मंडल हैं, तो क्या ये प्राचीनता के दृष्टिकोण से क्रम है? नहीं। देखिए दस मंडल हैं, लेकिन इसमें दो से सात मंडल सबसे प्राचीन है, सबसे प्राचीन है। यानी कि एक प्रश्न आ जाएगा कंफ्यूजिंग कि ऋग्वेद के मंडलों का क्रम आपको दे देगा कि इसमें प्राचीनता के क्रम में आप इसको अरेंज कीजिए, तो उसमें आप ये ना सोचिएगा जो पहला मंडल है वो सबसे पहले लिखा गया होगा, दूसरा मंडल बाद में लिखा गया होगा। सबसे पहले दूसरा मंडल से शुरू होता है, यानी कि दो से लेकर सात मंडल जो है वो सबसे प्राचीन हैं। और इसके बाद कौन सा मंडल इसमें जोड़ा गया? इसके बाद इसमें जोड़ा गया है सात, सात के बाद में आठवां और नवा और उसके बाद पहला, इसके बाद में आठवां, फिर नवा, फिर प्रथम मंडल जोड़े गए। यानी कि पहला मंडल देखिए और बाद में आया है, पहले दो से सात लिखे गए, फिर आठवां लिखा गया, फिर नवा, उसके बाद प्रथम मंडल इसमें जोड़ा गया और उसके बाद दसवां मंडल सबसे बाद में जोड़ा गया है। दसवां मंडल सबसे बाद में जोड़ा गया, तो दसवां मंडल जो है वो सबसे बाद में जोड़ा गया है, यानी कि ऋग्वेद में सबसे नया यही है दसवां मंडल। और दसवां मंडल काफ़ी बड़ा है, इसमें पुरुष सूक्त के विषय में हम जानकारी देखेंगे और काफ़ी चीज़ें इसमें हम आगे भी जानेंगे। तो सबसे पहले आपने जानकारी जानी कि ऋग्वेद जो है वो दस पुस्तकों का समूह है। इनको पुस्तक इसलिए हम कह रहे हैं कि एक बड़े बड़े खंड हैं, उसको मिला के टोटल को ऋग्वेद कहा जाता है। तो इसमें दो से लेके सात, फिर आठ, नौ प्रथम और दसवां मंडल, ये है इसका क्रम। अब इसमें इन मंडलों में क्या है, यानी कि एक मंडल को अगर हम बात करें तो हर मंडल में सूक्त हैं। हर मंडल में क्या है? सूक्त हैं। प्रत्येक मंडल में सूक्त हैं। अब सूक्त क्या चीज़ है? सूक्त क्या है हमने अभी बताया। सूक्त बराबर मंत्रों का संकलन, मंत्रों का समूह है ये। यानी कि कोई एक देवता, मंत्र, मंत्र किस लिए होते हैं? मंत्र होते हैं किसी देवता की स्तुति के लिए। जैसे आप गणेश भगवान की स्तुति करना चाहते हैं तो कोई मंत्र पढ़ते हैं। इंद्र, अब गणेश भगवान की हम बात एग्जाम्पल यहाँ पे ना दें, अगर हम इंद्र की बात करें, इंद्र, अग्नि, इनकी बात करें, क्यों कर रहे हैं ऐसा? क्योंकि ऋग्वेद में सबसे ज़्यादा जो मंत्र हैं वो इंद्र के लिए हैं। इंद्र बहुत शक्तिशाली देवता माना गया है उस समय का। उसके बाद अग्नि का नंबर आता है। हालांकि ऋग्वेद का जो प्रारंभ है वो अग्नि की स्तुति से होता है। एक पॉइंट अभी लिख लेंगे आप हम कि जो ऋग्वेद का प्रारंभ है वो किसकी स्तुति से होता है, यानी किस देवता की प्रार्थना से शुरू किया गया है, तो अग्नि देवता को समर्पित है पहला मंत्र। ये प्रश्न पूछा जाएगा आपसे। लेकिन क्या अग्नि जो है वो सबसे शक्तिशाली देवता है, यानी सबसे ज़्यादा अग्नि की स्तुति की गई है? नहीं, सबसे ज़्यादा जिस देवता का जिक्र किया गया है वो है इंद्र। जब हम अभिलेख पढ़ रहे थे तो हमने आपको एक अभिलेख बताया था, बोगज कोई अभिलेख। एक अभिलेख हमने आपको बताया था, बोगज कोई अभिलेख। बोगज कोई अभिलेख जो 1400 बीसी पूर्व यानी 1400 ईस्वी पूर्व पुराना है। और ये हमने बताया था कि टर्की यानी वेस्टर्न एशिया में लगा हुआ था। और इसमें जो है आपके इंद्र देवता का जिक्र है, इंद्र का जिक्र है, इसमें मित्र का जिक्र है, वरुण का जिक्र है, नासत्य का जिक्र है। तो इन सब देवताओं का जिक्र जो है वो बोगज कोई अभिलेख में देखने को मिलता है और ये टर्की में है, टर्की का अभिलेख है। तो वहाँ पर भी देखिए इंद्र का जिक्र आपको देखने को मिलता है और यही इंद्र का जिक्र आपको ऋग्वेद में भी मिलेगा। लगभग ढाई सौ बार, ढाई सौ बार इंद्र शब्द आया है और अग्नि शब्द जो है वो 200 बार आया है। तो हम बात कर रहे थे कि मंत्र, तो मंत्र क्या है? किसी देवता की स्तुति में गाया गया जो श्लोक है उसको मंत्र कहते हैं। तो हमने इंद्र बताया, इंद्र है, मित्र, वरुण, नासत्य, अग्नि, इन सब के लिए मंत्र हैं इसमें। तो जो सूक्त होता है वो किसी एक देवता को समर्पित होता है और कोई एक ऋषि उसको लिखता है, किसी एक ऋषि से संबंधित होता है। तो ऋषि जो होता है, ऋषि का भी नाम उसमें होता है, वो लेख उसको रचनाकार है उसका वो। और जिस देवता का नाम होता है उसमें, उस देवता को वो मंत्र समर्पित होता है, यानी उसको प्रसन्न करने के लिए, उसकी स्तुति करने के लिए लिखा जाता है। तो कुछ मंत्र होते हैं, उन मंत्रों को मिला करके एक भजन टाइप का समूह बन जाता है जिसको सूक्त कहा जाता है। तो सूक्त कितने हैं ऋग्वेद में, कितने सूक्त हैं? तो सूक्तों की संख्या ऋग्वेद में है 1028। ऋग्वेद में कुल एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। देखिए, अब यहाँ पर एक चीज़ और आपको जाननी है, सिर्फ इतने से काम नहीं चलेगा। ऋग्वेद की कई शाखाएं हैं। शाखाएं का मतलब यह है कि ऋग्वेद पहले तो हाथ से लिखा जाता था ना, तो अलग-अलग ऋषि तमाम लिखते थे वेद को, तो अलग-अलग शाखाएं होती थीं, यानी शाखाओं के नाम होते थे। तो साकल शाखा है एक, जो सबसे ज़्यादा प्रचलित शाखा है, उसी की हम बात कर रहे हैं। ऋग्वेद की जो साकल शाखा है, वैसे तो पतंजलि ऋषि ने इक्कीस शाखाओं का जिक्र किया है कि इक्कीस शाखाएं हैं ऋग्वेद की, लेकिन उसमें से सब अब उपलब्ध नहीं है। चार पांच उपलब्ध हैं, पांच में से तीन बहुत अच्छे से उपलब्ध हैं, और उन तीन में जो सबसे प्रमुख है वो है साकल शाखा, और साकल शाखा में ही ये एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। आप इस शाखा को इस तरह के समझ लीजिए, प्रकाशन है अलग-अलग। तो जैसे आजकल भी एक किताब कई प्रकाशन वाले निकालते हैं ना अपने अपने तरीके से, तो एक ही कंटेंट होता है, मतलब वही होता है, लेकिन अलग-अलग प्रकाशन वाले अलग-अलग तरीके से निकालते हैं। उसमें कोई प्रकाशन तो रहता नहीं होगा, तो अलग-अलग ऋषि लिखते होंगे, तो वही शाखाएं हैं। तो ऋग्वेद में कुल एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। यहाँ पर आप लिख लें साकल शाखा है, ये साकल शाखा के हैं, और इसमें ग्यारह सूत्र बालखिल्य हैं, यानी कि इसमें साकल शाखा के जो है एक हज़ार सत्रह सूक्त हैं, प्लस ग्यारह जो हैं वो बालखिल्य हैं, बालखिल्य सूक्त हैं। ये हो गए टोटल एक हज़ार अट्ठाईस। एक हज़ार अट्ठाईस में एक हज़ार सत्रह प्लस ग्यारह, ग्यारह बालखिल्य सूक्त हैं, और ये आठवें मंडल में है, आठवें मंडल में। अब यहाँ पे कई प्रश्न बनेंगे, ध्यान दीजिए। एक तो प्रश्न बनेगा कि अगर आपसे पूछा जाए कि ऋग्वेद में कुल कितने सूक्त हैं, तो आपका उत्तर एक हज़ार अट्ठाईस होगा। अगर पूछ लिया जाए ऋग्वेद की साकल शाखा यानी साकल सूक्त कितने हैं, साकल शब्द अगर लगा देता है साकल सूक्त, तो आपके एक हज़ार सत्रह उत्तर हो जाएगा। तो फिर एक हज़ार अट्ठाईस क्या है? देखिए, ऋग्वेद का जो आठवां मंडल है, हमने बताया ना कि आठवां मंडल ये बाद में जोड़ा गया है, और इस आठवें मंडल में ग्यारह सूक्त जो हैं वो बालखिल्य हैं। देखिए बालखिल्य, हालांकि ऋग्वेद में बालखिल्य ऋषियों का जिक्र नहीं है, लेकिन आपकी जानकारी के लिए जाने कि बालखिल्य ऋषियों का एक समूह होता था, उनको बालखिल्य कहा जाता था। हालांकि यहाँ पर बालखिल्य ऋषियों का जिक्र नहीं है। ये बालखिल्य सूक्त हैं। जो बालखिल्य ऋषि होते थे वो छोटे आकार के ऋषि होते थे, छोटे अंगूठे के बराबर ये उनका आकार होता था। उसकी कई कहानियाँ आप नेट पे देखिएगा, बहुत आपको मिलेंगी इंटरेस्टिंग कहानियाँ। तो वही ये छोटे सूक्त हैं, बालखिल्य सूक्त इनको कहा जाता है। ग्यारह सूक्त हैं जब आठवें मंडल में रखे गए हैं, इनको भी मिला देंगे तो एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त होंगे। तो अभी हमने आपको बताया कि हर एक सूक्त में तमाम मंत्र होते हैं, तो इसका मतलब है कि एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त होंगे, हर सूक्त में मंत्र होंगे तो टोटल मंत्र कितने हैं? तो मंत्रों की संख्या, कुल मंत्रों की संख्या कितनी है? कुल मंत्रों की संख्या कितनी है? देखिए मंत्रों या ऋचाओं लिख लीजिए, क्योंकि ऋचाएं भी लिख के आ सकता है। ऋचा या मंत्र, कुल ऋचाओं की संख्या है एक हज़ार पाँच सौ बावन। लेकिन एक संख्या और याद करेंगे आप एन सी ई आर टी के अनुसार। एन सी ई आर टी में सॉरी एक हज़ार नहीं, दस हज़ार पाँच सौ बावन, एन सी ई आर टी के अनुसार दस हज़ार पाँच सौ अस्सी हैं। ठीक है, दोनों संख्याएं आप याद रखिएगा, जैसा विकल्प हो जैसा प्रश्न हो वैसा आप लिखेंगे। तो सूक्त हो गए एक हज़ार अट्ठाईस, मंत्र हो गए लगभग दस हज़ार छः सौ। किसी की किसी किसी पुस्तक में आपको दस हज़ार छः सौ ही लिखा मिलेगा, लेकिन वो एग्जैक्ट नहीं, वो लगभग में लिखा हुआ है दस हज़ार छः सौ, दस हज़ार पाँच सौ बावन या दस हज़ार पाँच सौ अस्सी सही उत्तर है उसका। तो ये हो गया मंत्र। अब हमने बताया कि प्रत्येक सूक्त एक किसी ऋषि और एक किसी देवता को समर्पित होता है, तो ये जानकारी आप नोट डाउन कर लीजिए। क्या है कि प्रत्येक जो सूक्त है, देखिए एक सूक्त में किसी एक देवता की ही स्तुति होती है और कोई एक ऋषि उसका रचनाकार होता है। देखिए रचनाकार और संकलनकर्ता में अंतर है। रचनाकार, रचनाकार का मतलब है उस सूक्त की रचना किसने की थी, किसने उसको बनाया, और संकलनकर्ता यानी कि उसको लिपिबद्ध करके एक पुस्तक के रूप में लिख करके किसने रखा। तो जब भी किसी कभी ये प्रश्न आएगा कि वेदों को किसने संकलित किया, तो आपका उत्तर होगा कृष्ण द्वैपायन, जिनको कहा जाता है वेद व्यास, उन्होंने संकलित किया था, संकलनकर्ता। रचना का कम रचनाकार का मतलब है उस मंत्र को किसने बनाया था, किसने उसको बनाया था, उसने लिखा नहीं लेकिन वो गा करके बना कर अपने शिष्यों को सिखाया, वही आगे चलता रहा और बाद में कृष्ण द्वैपायन ने उसको संकलित कर दिया। तो इन रचनाकारों के नाम कैसे पता चले? क्योंकि इन मंत्रों में, इन सूक्तों में उस ऋषि का नाम है, जिक्र है उसका, और उस देवता का भी जिक्र है जिसके लिए वो मंत्र, वो तो सर जाहिर सी बात है। जैसे कि उदाहरण के लिए अभी भी आप हाई स्कूल और इंटर की जब हिंदी की पुस्तकें पढ़ते हैं तो उसमें जब दोहे वगैरह आप पढ़ोगे, छंद वगैरह पढ़ोगे, तो उसमें भी देखिए रचनाकार का नाम लिख देते हैं। जैसे कि जो कबीर के हैं या बिहारी के दोहे हैं, तो उसमें आप दोहा जब पढ़ोगे तो अक्सर ज़्यादातर में उन्होंने अपना नाम जोड़ दिया है। उदाहरण के लिए, रहीमन देख बड़ेन को लघु न दीजिए डार, जहाँ काम आवे सोई कहाँ करे तलवार। यानी रहीम दास जी कहते हैं कि बड़ी वस्तु को देख करके, यानी किसी बड़ी चीज़ के लोभ में आकर के छोटों को भूल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि जहाँ छोटी वस्तुएं काम आ सकती हैं वहाँ पर कभी-कभी बड़ी वस्तुएं या बड़ी चीज़ें बड़े लोग किसी भी आशय में आप कह लीजिए काम नहीं आते हैं। तो इस श्लोक या दोहा या कुछ भी कह लीजिए, उसकी शुरुआत कहाँ से हो रही है? रहीमन देख बड़े इनको, तो रहीम ने अपना वहाँ पे रहीमन जोड़ दिया। इसी तरह के कबीर, बिहारी, आप देखोगे बहुत से दोहे सब में नाम होता है, तो वो रचनाकार का नाम उसमें जुड़ा रहता है। इसी प्रकार से जो ऋग्वेद के मंत्र हैं या सूक्त हैं उसमें उसमें भी ऋषियों के नाम आपको कहीं कहीं पे मिल जाते हैं, तो उसी से पता हो जाता है। तो आप लिखें कि प्रत्येक सूक्त में, प्रत्येक सूक्त किसी ऋषि एवं किसी, प्रत्येक सूक्त में किसी ऋषि एवं किसी देवता का नाम होता है, का नाम होता है। जो ऋषि का नाम है, यानी जो ऋषि है, ऋषि उस मंत्र का रचनाकार होता है, रचनाकार होता है, और मंत्र उस देवता को समर्पित होता है, होता है। यानी किसी मंत्र में एक देवता और एक ऋषि का नाम है, तो उससे स्पष्ट हो जाता है कि ऋषि ने वो मंत्र लिखा है, आ, लिखा नहीं रचना की है, और देवता को वो मंत्र स्तुति में समर्पित है। तो आप एक पॉइंट लिख लीजिए कि इंद्र देवता को सर्वाधिक बलशाली माना गया है, यानी उसका जिक्र सर्व सर्वाधिक बार है। <clears throat> एक लिख लीजिए कि ऋग्वेद में ऋग्वेद में इंद्र का उल्लेख सर्वाधिक, इंद्र देवता। आप ये मत समझ लीजिएगा कि इंद्र से ज़्यादा बार किसी अन्य चीज़ का जिक्र नहीं है, पिता का जिक्र इससे ज़्यादा बार है, लेकिन देवताओं में अगर हम बात करें और पिता से भी ज़्यादा जन जन का जिक्र है, 300 प्लस साढ़े तीन सौ के आसपास बार जिक्र है उसका। तो हम इंद्र देवता की बात करें, अगर हम देवताओं में बात करें तो इंद्र देवता का उल्लेख जो है वो सर्वाधिक है, सर्वाधिक है। कितना है? 250, 250 बार इंद्र का नाम आया है। और अग्नि, अग्नि देवता का उल्लेख जो है वो 200 बार है। और लेकिन एक पॉइंट लिख लीजिए, क्योंकि ये यहाँ पे प्रश्न फंस जाएगा कि जो ऋग्वेद का प्रारंभ है, ऋग्वेद का प्रारंभ अग्नि देवता के स्तुति से होता है, अग्नि देवता की स्तुति से होता है। क्योंकि ये प्रश्न भ्रामक इसलिए बन जाएगा क्योंकि बार बार आप जानोगे कि इंद्र सबसे प्रमुख देवता है, इंद्र सबसे प्रमुख देवता है, तो जब कभी अचानक आपसे पूछ लिया जाएगा कि ऋग्वेद का प्रारंभ किस देवता की स्तुति से हुआ है, तो आप उसमें इंद्र ही टिक कर देंगे, क्योंकि आप सोचेंगे वो सबसे शक्तिशाली देवता होगा तो पहले उसकी स्तुति की गई होगी। नहीं, यहाँ पर इंद्र का उल्लेख सबसे ज़्यादा बार है, लेकिन जो प्रथम स्तुति की गई है वो अग्नि देवता की की गई है। अब यहाँ पर गणेश का नाम अगर आपको दे दिया जाएगा तो अक्सर ज़्यादातर जो बच्चे हैं वो गणेश भगवान को टिक कर देंगे, गणपति, क्योंकि अब वर्तमान में जो है हम देखते हैं किसी पूजा या कार्यक्रम में गणेश श्री गणेशाय नमः सबसे पहले जो है गणेश का नाम लिया जाता है, लेकिन उस समय ऋग्वेद में जो है वो अग्नि देवता को समर्पित है पहला मंत्र। तो इस प्रकार से इतने प्रश्न आपके बन जाते हैं। आइए देखिए आगे, यहाँ पे देखिए कई प्रश्न आप भ्रमित न होइएगा, जैसे मंडलों का जो क्रम है तो उसमें आपको याद रखना है कि दो से सात मंडल जो है वो सबसे प्राचीन है, सबसे नया उसमें दसवां मंडल है जो सबसे बाद में जोड़ा गया है। इंद्र जो है वो एक प्रमुख देवता है, क्योंकि इंद्र का जिक्र जो है वो ढाई सौ बार आया है। इंद्र को कहा गया है पुरंदर। इंद्र को क्या कहा गया है? पुरंदर। पुरंदर का मतलब होता है जो किला है, किला तोड़ने वाला, किला या गढ़ तोड़ने वाला, यानी कि ये इंद्र जो देवता है वो पुरंदर कहे गए हैं। 250 बार इनका जिक्र है। इंद्र का नाम जो है वो बोगज कोई भी नहीं मिला था, यानी कि उधर भी एक शाखा गई थी आर्यों की, तो वहाँ भी जो है इंद्र देवता वगैरह वहाँ भी हैं, माने जाते हैं। तो दो से सात मंडल हमने बताया ना कि दो से सात मंडल जो है वो सबसे पुराना है। वहीं पे एक पॉइंट और लिख लीजिए कि दो से सात जो मंडल है इसको वंश मंडल कहा जाता है। एक वंश के ऋषियों के द्वारा इसे बनाया गया था, रचा गया था, इसीलिए इसे वंश मंडल कहा जाता है, या कुल मंडल या ऋषि मंडल भी इसे कहते हैं। अब देखिए कुछ और जानने योग्य बातें हैं, यहाँ तक तो आपने इसको देख लिया। कुछ मंडलों में कुछ खास चीज़ें हैं जो पूछी जा सकती हैं आपसे, जैसे कि गायत्री मंत्र है, असदु म सदगमय मंत्र है, या फिर वर्ण व्यवस्था का जिक्र है। तो कुछ प्रश्न बन जाते हैं, वो दो चार पॉइंट आप लिख लीजिए। अच्छा, एक और है, अक्सर प्रश्न आता है कि जो ऋग्वेद है इसके समकालीन या इससे मिलता जुलता बहुत समानता रखने वाला एक और ग्रंथ है जो ईरान का है, उसको कहते हैं जेंद अवेस्ता। तो एक पॉइंट आप लिख लीजिए कि ऋग्वेद की समानता पाई जाती है एक ग्रंथ जेंद अवेस्ता। जेंद अवेस्ता एक ईरानी प्राचीन ग्रंथ है जो ऋग्वेद के समकालीन है, आप यही नोट करें। और इसको ऋग्वेद से काफ़ी ज़्यादा मिलता जुलता कंटेंट है। जेंद अवेस्ता को ऋग्वेद से काफ़ी सिमिलर, काफ़ी मिलता जुलता ग्रंथ माना जाता है। ये पॉइंट आप लिख लीजिए। ये एक ईरानी प्राचीन धर्म ग्रंथ है, ये भी ऋग्वेद की तरह काफ़ी पुराना है। अब देखिए, कुछ हमने आपको शाखाओं की बात की थी कि महर्षि पतंजलि ने 21 शाखाएं बताई हैं। लिखिए कि महर्षि पतंजलि ने ऋग्वेद की 21 शाखाएं बताई हैं, जिसमें से पांच उपलब्ध हैं।
लेकिन तीन प्रमुख रूप से प्रचलित हैं। देखिए, सभी पूरी तरीके से उपलब्ध नहीं है, यानी किसी के एक मंडल उपलब्ध है, किसी का दो मंडल उपलब्ध है, किसी का आधा अधूरा है। तो 21 शाखाएं टोटल मानी जाती हैं महर्षि पतंजलि के अनुसार, जिसमें से पांच के कंटेंट हमें उपलब्ध हैं, लेकिन इसमें तीन ही प्रमुख रूप से प्रचलित हैं क्योंकि ये लगभग पूरे हैं। लेकिन इसमें एक शाखा जो है वो पूरी तरीके से प्राप्त है, दसों मंडल प्राप्त है, वही सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, सबसे ज़्यादा प्रचलित है। तो ये तीन जो है वो है साकल, इनके नाम आपसे पूछे जा सकते हैं, साकल, अश्वलायन, शंखायन। ये तीन शाखाएं जो हैं वो सर्वाधिक प्रचलित हैं, जिसमें से साकल को आप नोट करें कि सर्वाधिक प्रचलित यही है, सर्वाधिक प्रचलित शाखा यही है, सर्वाधिक प्रचलित साकल शाखा। यानी कि जो हम अभी ऋग्वेद की बात करते हैं तो वो प्रमुख रूप से साकल शाखा का ही ऋग्वेद है, और उसी में हम बात कर रहे थे 1028 सूक्त की, 1028 सूक्त इसी में है। और ये 1028 का वर्गीकरण हमने 1017 प्लस 11 बताया है। 1017 जो है वो साकल शाखा के सूक्त हैं और 11 आठवें मंडल के बालखिल्य सूक्त हैं। तो ये टोटल 1028 है। सूक्त का मतलब होता है अच्छी युक्ति, उक्ति, अच्छी उक्ति, उच्चारण। उक्ति का मतलब उच्चारण, यानी अच्छी बात, अच्छा उच्चारण। तो ये हो गया आपके वेदों के विषय में। कुछ पॉइंट ये हैं कि जैसे वर्ण व्यवस्था का जिक्र कहाँ पे है, गायत्री मंत्र का जिक्र कहाँ पे है, तो ये कुछ दो चार पॉइंट आप लिख लीजिए। फिर हम एक और टेबल आपको बना के दिखाएंगे जिसमें से कुछ ऋषियों के विषय में पूछा जाता है कि जैसे दस मंडल हैं तो दस मंडल कौन-कौन से ऋषि से रिलेटेड हैं। देखिए, देखिए तीसरे मंडल में, तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र है, मंत्र है। गायत्री मंत्र आपको पता है। गायत्री मंत्र सविता देवता को समर्पित है और सविता जो सवित देवता है वो है सूर्य, यानी ये मंत्र जो है गायत्री मंत्र ये सूर्य देवता को समर्पित है, सवित समर्पित है। ये मंत्र अनार्यों को आर्य बनाने के लिए मंत्र बनाया गया था आर्यों के द्वारा, सूर्य देवता को समर्पित है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और ये किस मंडल में है? तीसरे मंडल में ये मंत्र आपको मिलेगा। देखिए नवा मंडल जो है वो सोम देवता को समर्पित है, नवा मंडल सोम देवता को समर्पित है।
सोम देवता के स्तुति में मंत्र इसमें मिलेंगे। और इसी में एक बहुत पॉपुलर एक वाक्य है जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि मैं कवि हूँ, मेरे पिता वैद्य हैं और मेरी माता जो है वो अन्न पीसने वाली हैं। ये नवे मंडल में ही है। यहाँ पे एक उक्ति मिलती है, क्या? मैं कवि हूँ, मेरे पिता वैद्य हैं, मेरी माता अन्न पीसने वाली हैं। यह उक्ति इसी में मिलती है नवे मंडल में। अब देखिए, इसको माना जाता है कि कवि, वैद्य और अन्न पीसने वाली एक ही परिवार के सदस्य हैं। यानी कि जो ऋग्वेद पीरियड में जो वर्ण व्यवस्था का जिक्र है दसवें मंडल में, पुरुष सूक्त में, पुरुष सूक्त में, उसमें जो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र का जिक्र है, वह वर्ण व्यवस्था कर्म आधारित है और एक वर्ण से दूसरे वर्ण में स्थानांतरण संभव था। शुरुआत में जब वर्ण व्यवस्था आई तो उसमें कर्म के आधार पर उसको माना गया था और अपने कार्य के आधार पर उसका वर्ण निर्धारित होता था। लेकिन बाद में, काफ़ी बाद में वर्ण व्यवस्था को जन्मजात व्यवस्था कर दिया गया, यानी कि कर्म के आधार पर आप वर्ण में ट्रांसफ़र नहीं हो सकते हैं। जैसे कि अगर कोई ब्राह्मण है या क्षत्रिय है तो ब्राह्मण का लड़का ब्राह्मण ही होगा, क्षत्रिय का लड़का क्षत्रिय होगा, वैश्य का लड़का वैश्य होगा, शूद्र का लड़का शूद्र होगा। लेकिन शुरुआत में ऐसा नहीं था। शुरुआत में जो वर्ण व्यवस्था थी वह कर्म आधारित थी, जन्म आधारित नहीं थी। यानी कि एक ही परिवार के अन्य जो लोग हैं वो अपने कर्म के अनुसार अपना वर्ण तय करते थे और एक वर्ण से दूसरे वर्ण में उनका स्थानांतरण हो सकता था। लेकिन बाद में शायद इसके पीछे बहुत सारे कारण रहे होंगे, शायद बहुत से लोगों का वर्ण व्यवस्था से जुड़ते जाना, नए नए कबीले, नए नए जनजाति समूह और बाहर से आने वाले तमाम लोग जब इस वर्ण व्यवस्था में शामिल होने लगे होंगे, शायद उस समय ये समस्या आई होगी कि आगंतुकों को, यानी नए शामिल होने वाले लोगों को किस वर्ण में रखा जाए, तो शायद उस समय इसके नियम स्ट्रिक्ट किए गए होंगे ताकि यह सिस्टम कोलैप्स ना कर जाए। तो हम इतिहास में आगे उन चीज़ों पर डिटेल में कभी बात करेंगे। तो ये है दसवें मंडल में। देखिए एक चीज़ है जो इम्पोर्टेंट है, दसवें मंडल में पुरुष सूक्त, पुरुष सूक्त में वर्ण व्यवस्था का जिक्र है, वर्ण व्यवस्था का उल्लेख है। चार वर्ण है, लिख लीजिएगा, चार वर्णों का उल्लेख किया गया है कि चार वर्ण जो है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, चार वर्ण दिए गए हैं। देखिए दसवें मंडल में ही विवाह सूक्त भी है, इसी में जो है विवाह सूक्त भी है। किसमें? इसी दसवें मंडल में। दसवें मंडल में विवाह सूक्त भी दिया गया है, जिसमें विवाह को एक संस्था के रूप में विकसित किया गया। क्या माना गया? विवाह को एक इंस्टीट्यूशन माना गया, विवाह को एक संस्था, संस्था के रूप में विकसित किया गया, विकसित किया गया था। ये किसमें वर्णन मिलता है? ये विवाह सूक्त जो दसवें मंडल में है उसी में मिलता है। और ये दीर्घ जो एक ऋषि थे उनका नाम था दीर्घतमा ऋषि, इनके द्वारा किया गया था। ऋषि का नाम था दीर्घतमा, दीर्घतमा ऋषि द्वारा। तो ये भी जो है दसवें मंडल में है। असतो मा सदगमय जो है वो ऋग्वेद में मिलता है, यानी असतो मा सदगमय लिख लीजिए, असतो मा सदगमय ऋग्वेद से लिया गया है, ऋग्वेद से। सातवें मंडल में एक युद्ध है, सातवें मंडल में एक युद्ध का उल्लेख है जिसको दस राग युद्ध कहा जाता है। ये किसमें है? सातवें मंडल में। सातवें मंडल में दस राज्य युद्ध का उल्लेख किया गया है। दस राज्य युद्ध, दस राज्य युद्ध का मतलब दस राजाओं के मध्य युद्ध हुआ था, दस राज्य युद्ध। इसमें एक कबीला है भरत। ये युद्ध किसके किसके बीच में हुआ? भरत कबीले का जो प्रमुख है सुदास, और दस राजाओं के संघ को पराजित किया इन्होंने। भरत कबीला, भरत कबीले के प्रमुख सुदास ने रावी नदी के तट पर, रावी नदी जिसको ऋग्वेद में परुष्णी कहा गया है, परुष्णी नदी, भरत कबीले के प्रमुख सुदास ने रावी नदी के तट पर दस राजाओं के संघ, यानी ये दस जनों का समूह था, जन यानी कबीला, तो दस राजाओं के संघ को पराजित किया था, पराजित किया था इस युद्ध में। ये जो दस जनों का समूह था इसमें कुछ आर्यों का भी था, कुछ अनार्यों का भी था। तो ये युद्ध जो है वो किस नाम से वर्णित है? वो दस राज्य युद्ध के नाम से वर्णित है। सातवें मंडल में इसका उल्लेख है। और ये जो भरत जन है, भरत जन या भरत कबीला, इसके जो ऋषि हैं, जो इनके आप कह सकते हो कि गुरु हैं, वो हैं वशिष्ठ। और ये जो दस राजाओं का संघ है, इनके जो प्रमुख गुरु हैं वो हैं विश्वामित्र। ये भी आप नोट कर लीजिएगा कि जो भरत जन है उनके जो पुरोहित हैं, भरत जन के पुरोहित हैं, यानी कि ये जो भरत जन है सुभात, इनके पुरोहित कौन हैं? इनके पुरोहित हैं वशिष्ठ, वशिष्ठ। और ये जो दस राजाओं का संघ है इनके पुरोहित कौन हैं? पुरोहित हैं विश्वामित्र, विश्वामित्र।
अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ और याद आ गई जो छूट गया पीछे, कि जो ऋग्वेद है, ऋग्वेद में जो मंत्र होते हैं, देखिए हमने आपको अभी शुरुआत में बताया था कि मंत्रों का उच्चारण बहुत महत्वपूर्ण होता है। अगर मंत्र का उच्चारण गलत हो जाएगा तो उसका प्रभाव आपको, उसका फल अच्छा नहीं मिलेगा। तो ऋग्वेद के मंत्रों को जो गाने वाले ऋषि होते थे उनको होत्र कहा जाता था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको लिख लीजिए। देखिए हर एक वेद के जो मंत्र हैं उनको पढ़ने वाले यानी उनका उच्चारण करने वाले ऋषि को क्या कहा जाता था, ये प्रश्न पूछा जाता है अक्सर। तो लिखिए ऋग्वेद, ऋग्वेद के मंत्रों के उच्चारण करने वाले ऋषि या पुरोहित को, पुरोहित को होत्र या होता कहते थे। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जाता है बहुत बार। होत्र, ऋग्वेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाले ऋषि को होत्र या होता कहा जाता था। और ऋग्वेद का जो भाष्य है वो किसने लिखा, ये भी प्रश्न आपसे पूछा जाता है। भाष्य, तो ऋग्वेद का भाष्य जो है वो, ऋग्वेद का भाष्य वैसे तो बहुत लोगों ने लिखा, जो संपूर्ण और पारंपरिक तरीके से भाष्य लिखा वो सायण ने लिखा था, सायण ने लिखा। ये सबसे प्रचलित और सबसे प्रमुख भाष्य माना जाता है जो सायण का है। तो सायण द्वारा जो लिखा गया भाष्य है वही सर्वमान्य, सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है। तो अब आइए हम एक टेबल के माध्यम से ये जाने। देखिए यहाँ तक बहुत सारी जानकारी आपने लिपिबद्ध कर ली है, लिख ली है। एक जानकारी और आ जाती है कि हर एक मंडल जो है, जो सूक्त हैं उस मंडल के, वो किसी ऋषि से रिलेटेड है। हमने अभी आपको बताया कि किसी ऋषि और किसी देवता से रिलेटेड हैं। तो देवता तो हमने आपको प्रमुख प्रमुख बता दिया, इंद्र हैं, अग्नि हैं, और कुछ सूक्तों के विषय में भी हमने आपको बता दिया, जैसे पुरुष सूक्त, विवाह सूक्त, गायत्री मंत्र वगैरह कहाँ किस मंडल में है। लेकिन एक प्रश्न और रह जाता है कि दस मंडल हैं जो कुछ ऋषियों से रिलेटेड हैं। हर एक मंडल किसी ऋषि या कुछ ऋषियों के द्वारा लिखा गया है, रचना की गई है, वो ऋषियों के नाम पूछे जाते हैं। तो एक चार्ट बना लें यहाँ पर और हम उसको देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमने मंडल और ऋषि के एक टेबल बना दी है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। सभी आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कुछ प्रमुख हैं, जैसे कि प्रथम मंडल जो है वो मधुच्छंदा, दीर्घतमा, मेधातिथि, अगस्त्य आदि ऋषियों के द्वारा लिखा गया था। इसमें जो है बहुत सारे सूक्त जो है वो कण्व ऋषि ऋषियों के द्वारा भी लिखे गए थे। जो द्वितीय है वो गत्समद और उनके वंशजों के द्वारा लिखा गया था और इसी में जो है गत्समद को प्रथम अभियंता के रूप में भी वर्णित किया गया है। तृतीय जो है वो विश्वामित्र के द्वारा जो है वो लिखा गया। चतुर्थ वामदेव लिखा नहीं गया, रचना की गई। और पंचम जो है अत्रि ऋषि, षष्ठम जो है भरद्वाज, सप्तम जो है ऋषि वशिष्ठ और अष्टम कण्व और आंगिरस के द्वारा जो है लिखा गया। नवम जो है वो नवा जो मंडल है वो पवमान और सोम के द्वारा, और जो दसम है वो त्रित विमद श्रद्धा कामायनी इनके द्वारा जो है इन ऋषि समूह के द्वारा इसकी रचना की गई। तो ये कुछ इसमें जैसे जो जैसे कि तीसरा है विश्वामित्र, इसी में गायत्री मंत्र मिलता है, तृतीय है, और सप्तम जो है वशिष्ठ के द्वारा है, जिसी में अष्टम जो है वो कण्व और अंगिरस के द्वारा, इसी में बालखिल्य है, हमने आपको बताया था अभी शुरू में बालखिल्य ग्यारह सूक्त इसमें मिलते हैं बालखिल्य वाले इसी अष्टम में। तो ये कण्व और अंगिरस ऋषियों के द्वारा लिखे गए। सप्तम हमने आपको बताया ये वशिष्ठ के द्वारा लिखा गया। इस तरीके से आप अलग अलग ऋषियों के द्वारा जो है वो लिखे गए, रचना किए गए मंडलों को भी थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। और सप्तम मंडल अभी आप याद रखेंगे वशिष्ठ, और इसी में जो है वो, वो दस राग युद्ध का वर्णन किया गया है। दस राग युद्ध जो अभी हमने आपको बताया था वो किसमें है, वो सप्तम मंडल में है। शायद वहाँ पे मैंने मंडल बताया या नहीं बताया, ध्यान दे दीजिएगा। सप्तम लिख लीजिएगा, अगर ना बताया हो तो आप सप्तम नोट कर लीजिएगा। सप्तम मंडल में वशिष्ठ के द्वारा जो रचित है इसी में दसराग युद्ध का भी जिक्र किया गया है। तो फ्रेंड्स, ऋग्वेद के विषय में आपने बहुत जानकारी प्राप्त कर ली है। ये अभी जब हम वैदिक सभ्यता के विषय में पढ़ेंगे तब हम वैदिक कालीन जो कल्चर है उस पर पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम जो बचे हुए तीन वेद हैं और ब्राह्मण ग्रंथ वगैरह हैं उन पर भी डिटेल में बात करेंगे। तो मिलते हैं एक और बेहतर क्लास के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।